हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 17 जनवरी से लेकर 23 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए लिब्राज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं six of pentacles and awareness. और देखिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड को जैसे कि आप सब लोग ही देख पा रहे होंगे, ये कार्ड गिव एंड टेक की बात करता है, लेन देन की बात करता है, शेयरिंग की बात करता है। और देखिए कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये लेन देन सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप लिब्राज अपने थॉट्स, अपने आइडियाज़, अपने कोवर्कर्स, अपने कुलीग्स के साथ शेयर कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके कुलीग्स की ऐसी एनर्जीज़ हैं। और देखिए फाइनेंशियल, इमोशनल, मेंटल सपोर्ट अगर आप चाह रहे हैं तो आपको मिलता हुआ दिख रहा है। अगर आपके कुलीग्स, कोवर्कर्स चाह रहे हैं तो आप भी अगेन वही मेंटल, इमोशनल सपोर्ट देते हुए दिख रहे हैं। और पीछे अगर कोई कर्जा, कोई लोन आपने लिया था तो हो सकता है कि इस वीक उसी लोन, उसी कर्जे को आप चुकाना चाह रहे हैं, चुका रहे हैं, या फिर कोई चीज़ आप बोरो करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। देखिए ओवरऑल सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड एक अच्छी एनर्जीज़ की बात करता है। और नीचे देखिए अवेयरनेस का कार्ड टैरो में मैजिशियन का कार्ड है और ये कार्ड कहीं मैजिकल एनर्जीज़ की बात करता है, एक्शन इनिशिएटिव्स की बात करता है, एक्टिव एनर्जीज़ की बात करता है। बहुत ही कॉन्फिडेंटली, बहुत ही श्योरिटी के साथ अपने गोल, अपने मकसद को परस्यू करने की बात करता है। और फिर से मैं कहूँगी कि कुछ ऐसा भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है और हो सकता है कि उसी से ही रिलेटेड एक शेयरिंग, एक लेन देन स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए queen of cups and shadow के कार्ड्स हैं।
देखिए क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड कहीं इमोशंस की बात करता है, फीलिंग्स की बात करता है, मूड स्विंग्स की बात करता है और कहीं शैडो का कार्ड फियर इनसिक्योरिटीज़ की बात करता है, कहीं कंफ्यूजन की बात करता है। तो देखिए ओवरऑल के लिए देखें लिब्रास तो पर्सनल फ्रंट में आप लो एनर्जीज़ में रहते हुए दिख रहे हैं। कहीं you know again मैं कहूँगी कि आप इमोशनली हंड्रेड परसेंट नहीं फील कर रहे हैं और इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन शैडो का कार्ड कहता है कि अगेन कुछ फियर्स, कुछ इनसिक्योरिटीज़ आपके मन में रह रहे हैं और अगर ऐसा आप लिब्रास पाएँ तो ज़रूर इन्हीं एनर्जीज से अपने आप को बाहर ज़रूर निकालें। और देखिए मैंने हमेशा कहा है ये जो फियर्स होते हैं, ये जो इनसिक्योरिटीज़ होती हैं, ये हमारे ही माइंड की क्रिएशन होती हैं और देखिए 85 टू 90 परसेंट ये बेबुनियाद होती हैं, बेसलेस होती हैं, इनका कोई तत्व नहीं होता है। एक मरते हुए इंसान ने अपने डेथ बेड पे कहा भी था कि जितने भी मेरे फियर्स थे उसमें से अगेन 85% बिल्कुल ही बेसलेस थे, जिसकी वजह से मैं बहुत कुछ नहीं कर पाया या फिर मैंने लाइफ को बहुत मिस किया। और देखिए ऐसा ही हम भी करते हैं, एक फियर आता है और डर के मारे हम जो चाहते हैं उसी डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हैं और फिर कहीं परेशान होते रहते हैं। और अगर ऐसा आप भी महसूस कर रहे हैं लिब्रास तो इसी चीज़ को चेक करके ज़रूर करेक्ट करें, क्योंकि जैसे ही आप अपने फियर्स, अपनी इनसिक्योरिटीज़ को ओवरकम करेंगे, कहीं थोड़ा सा आप इमोशनली डिटैच होंगे चीज़ों से, वैसे ही आप बेटर भी फील करेंगे। और देखिए चीज़ें भी आपकी लाइफ में, या मैं कह सकती हूँ कि एक्सटर्नल लाइफ में भी बेटर होनी शुरू हो जाएंगी। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए हीलिंग बिगिंस का कार्ड है और देखिए ये कार्ड भी वही चीज़ कहता है। ये कार्ड कहता है कि पीछे जो भी इश्यूज़ रहे, मसले रहे, जिनकी वजह से आपने एक हर्ट महसूस करी, एक परेशानी महसूस करी, बहुत इंपॉर्टेंट है कि कैसे आप उनको हील करें, उस पर आप ज़्यादा फोकस करें। क्योंकि देखिए जब तक पास्ट की हर्ट से हम अपने आप को हील नहीं करते हैं तब तक फ्यूचर में भी हम चीज़ों को नहीं इंजॉय कर पाते हैं। फ्यूचर में, या मैं कहूँगी कि करंट में भी हम एक सुकून, एक पीस ऑफ माइंड अपनी लाइफ में नहीं ला पाते हैं। तो फिर से देखिए इस चीज़ का आप ज़रूर ख्याल करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है और देखिए सन भी क्लैरिटी की बात करता है और यहाँ पे शैडो का कार्ड कहीं कंफ्यूजन की भी बात करता है। तो देखिए जिस भी चीज़ को लेकर अगेन आप क्लियर नहीं हैं, उसी से ही रिलेटेड कैसे एक क्लैरिटी आए उस पर आप फोकस करें।
और देखिए वैसे तो नॉलेज को रोशनी से हम रिप्रेजेंट करते हैं, तो अगेन देखिए आप और नॉलेज गेन करें और चीज़ों को जानना चाहें और इन्फॉर्मेशन लें, उससे भी क्या होता है ना कि जो भी कंफ्यूजन होती है वो क्लियर होती है और हम चीज़ों को बेहतर तरीके से डील कर पाते हैं। और देखिए सन के हिसाब से देखें तो येलो कलर आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट हुआ, कितना आप कनेक्ट कर पाए।